नमस्कार आप लाइब बिहार देख रहे हैं बिहार के पश्चमी दक्षनी और मद्य भागों में रविवार को गलन के साथ ठंड बढ़ गई है प्रदेश के 32 जीलों में नियूंतम पारा 11 डिग्री से कम दर्ज किया गया हिमाले छेत्र में हो रही बड़बारी से प्रभाव और कनकनी भी महसूस की गई अगले 24 घंटे में बिहार में रात और दिन के तापमान में 2-3 डिग्री की गिरावट होने के असार लगाए गये हैं कुछ इलाके में मध्यम घना कोहरा चाने का भी अनुमान है आइमडी की जनकारी के मुताभिक पचुआ उत्री हवा दक्षिन बिहार में 10-20 किलो मीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बही जबकि उत्तर बिहार में इसकी गती 3-5 किलो मीटर प्रति घंटे की रही इस तरह प्रदेश के विभिन भागों में हवा की रफ्तार की वज़ा से ठंड में अंतर देखा गया, ठंडी हवाओं से सबसे ज़्यादा तापमान दक्षिनी बिहार का प्रभावित हुआ, यहां के अधिक्तम तापमान में 2-4 डिगरी की गिरावट दर्च की गई है, उत्री बिहार में सुमवार को पच्छिया हवा चलने से कनकनी वाली ठंड पड़ेगी, इस से रात के तापमान में गिरावट की संभावना है, दिन में धूप खिली रहेगी, लेकिन पच्छिया हवा से धूप में गर्मा हट कम महसूस होगी, सूरज ढलने के साथ सर्दी बढ़ जाएगी, शुबह में हलका कोहरा चाय रहने की संभावना है, सनिव रविवार को पटना में अधिक्तम तापमान समान्य से तीन डिग्री नीचे और गया में शमान्य से पाँच डिग्री सेल्सियस कम दर्ज किया गया है, वही भागलपूर और पुर्निया में अधिक्तम तापमान समान्य से एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, इस तरह बीच रहा सबसे कम नियूंतम तापमान गुपाल गंज में 7.4 डिगरी सेलसियस दर्ज हुआ वहीं सबसे अधिक तापमान गया में 18 डिगरी सेलसियस दर्ज किया गया शुबे में ठंड इन दिनों लोगों को घरों में कैद रहने पर मजबूर कर चुकी है पश्चमी विचोब और प्रती चक्रवात गुजर चुके है लेकिन रात की अपेक्छा दिन कुछ ठंडा महसूस हो रहा है रविवार को साम ढलने के बाद अधिक ठंड महसूस किया गया प्रदेश में पचुआ का प्रवाह जारी है नियूंतम तापमान में 2-3 डिगरी सेलसियस की कमी होने का पूर्वा अनुमान जारी किया गया है यानि अभि ठंड का प्रकोप जारी रहेगा लाइफ भिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें